क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा साइंस है जिससे आप अपनी लाइफ को कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, चाहे वो आपकी हेल्थ हो, सक्सेस हो, रिलेशनशिप हो, आपकी सोशल स्टैंडिंग हो या आपकी स्पिरिचुअल लाइफ हो। ये सारे एरियाज में एक ऐसा साइंस है जो आपको एम्पावर कर सकता है, हेल्प कर सकता है अपनी लाइफ को टोटली ट्रांसफॉर्म करने के लिए। और अगर आप मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बात करें तो मैं आपसे ये शेयर करना चाहूँगा कि लास्ट टेन ईयर्स से मैं साइंस पे वर्क कर रहा हूँ और मैंने बहुत सारे मिरेकल्स होते हुए देखे हैं। मैं आपको एक और एग्जाम्पल देता हूँ, एक और रेफरेंस देता हूँ जिससे शायद आप इस साइंस की पावर को समझ पाएंगे। एंथनी रॉबिन्स या tony robbins का नाम शायद आपने सुना होगा। अगर ट्रेनिंग इंडस्ट्री की बात करें, अगर दुनिया के सबसे बड़े ट्रेनर्स की बात करें, ट्रांसफॉर्मर्स की बात करें, तो उसमें से एक नाम है एंथनी रॉबिन्स या जिनका निकनेम है tony robbins. उनका उनकी खुद की ज़िंदगी इसी साइंस के कारण ट्रांसफॉर्म हुई थी और आज वो इस साइंस को मैसिव वे में यूज़ कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं। मेरा नाम VED है और मैं आपको वेलकम करता हूं अपने चैनल Program Your Mind पे। और आज मैं आपसे इसी साइंस के बारे में बात करने वाला हूं। इस साइंस का नाम है NLP यानी कि Neuro-Linguistic Programming. तो आइए समझते हैं कि एग्जैक्टली Neuro-Linguistic Programming क्या होता है। What exactly is NLP? ये तीन वर्ड से मिलकर बना हुआ है, neuro, linguistic and programming. Neuro का मतलब होता है माइंड, यानी कि न्यूरो रेफर करता है आपके माइंड को। लिंग्विस्टिक का रेफरेंस जो है वो है आपकी Language की तरफ, यानी कि लिंग्विस्टिक मीन्स योर Language. और Language कौन सी? सिर्फ वो नहीं जो आप कम्युनिकेट करते समय बोलते हैं, यानी कि सिर्फ वर्बल Language ही Language नहीं है। आपकी फिजियोलॉजी यानी कि आपकी बॉडी Language भी बहुत कुछ कहती है। तो इस Language को भी इंक्लूड करते हैं जब हम लिंग्विस्टिक्स की बात करते हैं। तो लिंग्विस्टिक्स में आपकी वर्बल और आपकी नॉन वर्बल दोनों ही Language आ जाती है। And now the third word is programming. Programming का मतलब क्या होता है? प्रोग्रामिंग का मतलब होता है कोई एक ऐसा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, कोई एक ऐसा एल्गोरिथम जिससे कोई एंड रिजल्ट प्रोड्यूस होता है। तो NLP आपको क्या कॉन्क्रीट फॉर्म में देता है? ये आपको देता है कि कैसे आप अपनी Neurology को प्रोग्राम कर सकते हैं अपनी Language के थ्रू। यानी कि अगर मैं इंग्लिश में कहूं तो it will be how you program your neurology through your language, both verbal and non verbal. ये है NLP. अब इसे मैं ज़रा आसान बनाता हूं। देखो, सारी दुनिया को हम इस माइंड से समझते हैं, लेकिन ये माइंड कैसे काम करता है, क्या ये हमें समझाया गया है? क्या हम इसे जानते हैं? ये कितना स्ट्रेंज है कि जिस टूल से आप अपनी ज़िंदगी की सारी चीज़ें कर रहे हैं, जिस टूल के थ्रू आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, उस टूल की अंडरस्टैंडिंग हमें और आपको प्रोवाइड नहीं की जाती।
और उसके कारण ही लाइफ में हमारे लिए कई बार सक्सेस को क्रिएट करना, चेंजेस को क्रिएट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो इस साइंस की अंडरस्टैंडिंग से बहुत सारे चेंजेस आ सकते हैं। इस साइंस के बारे में मैं आपको कुछ चीज़ें शेयर करता हूँ कि एग्जैक्टली ये शुरू कैसे हुआ था। 1970s की बात है, दो ऐसे महान लोग थे जिन्हें आज के टाइम पे आप कह सकते हैं कि they are genius in their own field, जिसमें से एक का नाम है रिचर्ड बैंडलर और दूसरे का नाम है जॉन ग्रिंडर। तो रिचर्ड बैंडलर एक स्टूडेंट थे यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में और जॉन ग्रिंडर वहाँ पे लिंग्विस्ट के एक प्रोफेसर थे, असिस्टेंट प्रोफेसर थे वो लिंग्विस्ट में। तो ये दोनों क्या बिलीफ सेट के साथ काम कर रहे थे अपनी ज़िंदगी में। इन्होंने एक बिलीफ लिया कि अगर लाइफ में कोई भी एक इंसान कुछ बहुत बड़ा रिजल्ट क्रिएट कर रहा है, कुछ मैसिव चेंज क्रिएट कर रहा है या सक्सेस अचीव कर रहा है, तो डेफिनेटली वो कोई ना कोई स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहा है, वो ज़रूर अपने माइंड को किसी अलग तरीके से यूज़ कर रहा है जैसे बाकी लोग नहीं कर पा रहे हैं। तो उन्होंने एक बिलीफ के साथ शुरू किया कि if one person can do something you can learn to do it, यानी कि अगर कोई भी एक इंसान किसी काम को कर सकता है तो आप भी उसे करना सीख सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप उसके माइंड की प्रोग्रामिंग के बारे में अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर लें और वो सेम प्रोग्रामिंग अपने माइंड के अंदर इंस्टॉल कर लें। तो इस बिलीफ सेट के साथ इन्होंने शुरू किया और उस समय दुनिया में तीन ऐसे थेरेपिस्ट थे जो लोगों की लाइफ को मिराकुलसली ट्रांसफॉर्म कर रहे थे, जिसमें से एक थे फ्रिट्ज पर्ल्स जिन्होंने गेस्टाल्ट थेरेपी डेवलप की थी, सेकेंड थी वर्जीनिया सटायर जिन्होंने फैमिली थेरेपी डेवलप की थी, और थर्ड मिल्टन एरिक्सन जिन्हें दुनिया का सबसे बड़ा हिप्नोथेरेपिस्ट कहा जा सकता है। तो ये तीन ऐसे लोग थे जो जिंदगी में मिराकुलस रिजल्ट प्रोड्यूस कर रहे थे, लोगों को अपनी चैलेंजेस से इंस्टेंटली बाहर लेके आ जा रहे थे। तो ये तीन लोगों को स्टडी करना शुरू किया रिचर्ड बैंडलर और जॉन ग्रिंडर ने, और वहां से ही ये साइंस डेवलप हुआ जिसे आज हम NLP के नाम से जानते हैं, यानी कि Neuro-Linguistic Programming के नाम से जानते हैं। दुनिया में इससे ज़्यादा पावरफुल कोई साइंस एग्जिस्ट नहीं करता जो आपको माइंड प्रोग्रामिंग को सिखा सकता है, यानी कि एक कॉमन पर्सन कैसे इस साइंस से अपनी ज़िंदगी को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, ये एक देखने वाली चीज़ होती है। क्योंकि मैंने देखा है ऐसा पर्सन जिसका कॉन्फिडेंस बहुत लो है उसका बहुत हाईली कॉन्फिडेंट पर्सन बन जाना, जिन लोगों की लाइफ में कुछ इश्यूज हैं, कुछ चैलेंजेस हैं, सोराइसिस या सिस्ट या ऐसे करके कोई हेल्थ चैलेंजेस है, वहां से बाहर आ जाना, एस्थमा जैसी चीज़ों से बाहर आ जाना, लोगों के बिजनेस को ट्रांसफॉर्म करना, ये सब कुछ इस साइंस के लिए पॉसिबल है, प्रोवाइडेड इस साइंस की सही अंडरस्टैंडिंग लोगों के पास हो। तो ये एक कमाल का साइंस है क्योंकि ये वर्क करता है आपके Neurology पे, आपके माइंड के अंदर जो न्यूरॉन्स हैं, जो न्यूरल पाथवेज बनते हैं, यानी कि जो चीज़ें आपकी लाइफ में आपका बिहेवियर डेवलप कर रही हैं, आपका एटीट्यूड डेवलप कर रही हैं, ये उस रूट लेवल पे जाके काम करता है।
और अगर आज दुनिया में कोई भी इंसान कुछ चेंज क्रिएट कर रहा है तो डेफिनेटली वो NLP को यूज कर रहा है, आइदर नोइंगली और अननोइंगली, क्योंकि ये वो साइंस है जो ट्रांसफॉर्मेशन क्रिएट करता है, आपके माइंड के अंदर की दुनिया को जाके बदल देता है। दुनिया दो हैं, एक है आपका एक्सटर्नल वर्ल्ड और एक है आपका इंटरनल वर्ल्ड। देखो, एक्सटर्नल वर्ल्ड तो हर किसी के लिए एक जैसा है, लेकिन फर्क इस बात से पड़ता है कि आपने उसके लिए अपना इंटरनल वर्ल्ड कैसा डेवलप किया है, यानी कि आपने अंदर की दुनिया को कैसे डेवलप किया हुआ है। आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी ज़िंदगी में 10 साल पहले, 20 साल पहले कोई इवेंट हुआ, लेकिन आज भी उस इवेंट की मेमोरी को वो लेके अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं, यानी आज भी वो उसके बोझ में दबे हुए हैं, अगर वो कोई नेगेटिव इवेंट था तो। NLP ऐसे इवेंट से बाहर आने के लिए आपको यूं हेल्प कर सकता है। कैसे? ऐसे हेल्प कर सकता है। विद इन मिनट्स आप ऐसी मेमोरीज से बाहर आ सकते हैं, अपने फोबिया, अपने फियर को आप किल कर सकते हैं, उनको थ्रो अवे कर सकते हैं, आप अपने आप को एक्सट्रीमली कॉन्फिडेंट, एक्सट्रीमली पावरफुल बना सकते हैं। तो ये सब कुछ पॉसिबल है इस साइंस के थ्रू। क्यों? क्योंकि ये साइंस आपके माइंड की बेसिक्स के अकॉर्डिंग वर्क करता है। हमारा माइंड चीज़ों को तीन तरह से समझता है, विजुअल्स, ऑडियोज और फीलिंग्स। यानी कि बाहर की दुनिया में जो कुछ भी है उससे जो अंदर की दुनिया क्रिएट होती है उसमें तीन कंपोनेंट्स होते हैं, विजुअल्स, ऑडियोज एंड फीलिंग्स। और आपको NLP ये सिखाता है कि आपको माइंड के अंदर की दुनिया में इन विजुअल्स को बदलना कैसे, इन ऑडियोज को बदलना कैसे, इन फीलिंग्स को चेंज कैसे करना है। और जब आप ये सब कुछ करते हैं तो आपकी पूरी की पूरी पर्सनैलिटी ट्रांसफॉर्म हो जाती है, आप मैसिव रिजल्ट्स की तरफ मूव कर जाते हैं। तो ये वो वंडरफुल साइंस है जिसे NLP कहते हैं।